नमस्ते, मैं हूं आपकी pharmacist Ashwini और आज हम बात करेंगे zerodol sp के बारे में। Zerodol SP tablet एक कॉम्बिनेशन मेडिसिन है जो मसल्स पेन, जोड़ों का दर्द और किसी ऑपरेशन के बाद होने वाले दर्द में आराम देती है। Zerodol SP Aceclofenac, acetaminophen यानी कि Paracetamol और Serratiopeptidase, ये तीन दवाइयों के कॉम्बिनेशन से बनी है। इन तीन दवाइयों में Aceclofenac non steroidal anti inflammatory यानी कि N S A I D है, जबकि Paracetamol यानी कि एसिटामिनोफेन एक एंटीपायरेटिक यानी कि बुखार के उपचार की दवा है। Serratiopeptidase एक एंजाइम है जो सूजन को कम करता है। Zerodol sp दवा का उपयोग आमतौर पर हड्डियों और जोड़ों के दर्द में, दांतों के दर्द में, मांसपेशियों के दर्द, कान के दर्द, सूजन, गले में खराश, बुखार, सिर दर्द, कान के संक्रमण, मासिक दर्द, खून के धब्बे होने पर, सर्दी और अन्य स्थिति के उपचार के लिए किया जाता है। वैसे zerodol sp बहुत ही कॉमन दवाई है, आपको किसी भी फार्मेसी में मिल जाएगी, लेकिन अगर आपको ये नहीं मिले तो इसके ऑल्टरनेटिव्स है विटरी SP tablet, Ibugesic A S P tablet, Anaflam X P S tablet, Aceclosera या फिर फ्लो, फ्लोजन ए ए टैबलेट आप आपके फार्मासिस्ट से मांग सकते हैं। अब हम जानते हैं इसके डोसेज फॉर्म और रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में। एक zerodol sp tablet में 100 एम जी Aceclofenac, 325 मिलीग्राम Paracetamol और 15 मिलीग्राम Serratiopeptidase होता है। ये गोली दिन में एक बार ली जाती है। Zerodol SP का इस्तेमाल डॉक्टर द्वारा बताए गए निर्देशों के अनुसार करना चाहिए। ये दवा टैबलेट के रूप में मिलती है जिसे पानी के साथ निगलना होता है। खुराक लेते समय टैबलेट को चबाए, कुचले या तोड़े नहीं। Zerodol sp हमेशा भोजन करने के बाद ही लेना चाहिए, इससे आपको एसिडिटी नहीं होगी। अब हम जानते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। अगर आपको आगे बताए हुए साइड इफ़ेक्ट्स में से कोई भी लक्षण नज़र आए तो अपने डॉक्टर से डिस्कस करें और इसके इस्तेमाल को तुरंत रोक दें। जी मचलाना, उल्टी होना, पेट दर्द, खट्टी डकार, सीने में जलन, भूख की कमी, दस्त इत्यादि। Zerodol sp के कुछ गंभीर साइड इफ़ेक्ट्स हैं जैसे कि anaphylactic reaction, Steven Johnson syndrome, दिमागी बुखार, सांस फूलना, चेहरे का पीला होना, वज़न एकदम से घटना या बढ़ना, त्वचा पर खुजली होना, धुंधला दिखाई देना इत्यादि। इसके इस्तेमाल के कारण होने वाले सभी साइड इफ़ेक्ट्स यहाँ नहीं बताए गए हैं। अगर आप किसी और भी तरह के साइड इफ़ेक्ट्स महसूस करते हैं तो अपने डॉक्टर से बात करें। अगर Zerodol sp में शामिल किसी भी इंग्रेडिएंट से एलर्जी हो तो इसके उपयोग के लिए अप, अपने डॉक्टर से बात करें। अगर इसकी खुराक लेने के बाद चक्कर या बहुत ज़्यादा नींद आती है तो डॉक्टर को इसके बारे में भी बताएं। दवा की खुराक लेते समय शराब का सेवन करने से बचें क्योंकि इससे स्वास्थ्य पर विपरीत प्रभाव हो सकता है।
किसी अन्य बीमारी, विकार या स्वास्थ्य से जुड़ी कोई परेशानी है, अगर कभी ब्रेस्ट कैंसर हुआ हो या हाल ही में कोई सर्जरी हुई हो, किडनी से जुड़ी बीमारी हो, लीवर से जुड़ी बीमारी हो, या फिर अगर प्रेग्नेंट होने की योजना बना रहे हैं या फिर प्रेग्नेंट है तो इसके बारे में डॉक्टर से डॉक्टर को बताएं। अगर आप किसी तरह की दवाई का सेवन कर रहे हैं तो उसके साथ zerodol sp इस्तेमाल करने से पहले ये ज़रूर जान लें कि उसके साथ उसके इस्तेमाल करने से आपको किसी तरह की परेशानी हो सकती है। साथ ही यह आपकी दवा के असर को भी प्रभावित कर सकता है। बिना डॉक्टर की सलाह के इसका सेवन ना करें। साथ ही में aspirin, clopidogrel, dalteparin, diclofenac, enoxaparin, heparin, ibuprofen, juxtapid, mipomersen, alcohol, alprazolam के साथ इसका उपयोग ना करें। zerodol sp का इस्तेमाल आपकी सेहत के लिए कुछ मामलों में ख़तरनाक हो सकता है। इसका अधिक सेवन किडनी और लीवर लीवर के लिए डेंजरस है। अगर इसके इस्तेमाल से किसी भी तरह के लक्षण नज़र आते हैं तो तुरंत इसका सेवन बंद करें और डॉक्टर की सलाह लें। अगर इसके इस्तेमाल से दिल की समस्याएं, किडनी की समस्याएं, depression, high blood pressure, high cholesterol, asthma या खून के थक्के बनना, इस तरह की समस्याएं हो जाए तो आप ज़रूर डॉक्टर से बात करें। तो ये हो गई जानकारी zerodol sp के बारे में। आशा करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो यूज़फुल लगा हो तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ इसे ज़रूर शेयर करें। ऐसे ही और यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए pharmacistashwini को ज़रूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन भी ज़रूर दबाएं। बेल आइकन दबाने से जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूंगी आपको उसका नोटिफिकेशन मिलेगा और आप मेरा कोई भी वीडियो मिस नहीं करेंगी। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye and take very good care of yourself.